देश भर में चौथे चरण की वोटिंग का आगाज हो चुका है और दिल्ली की यदि बात करें तो यहाँ पर इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो स्पेशल इंतजाम है वो किए गए हैं। तो श्रीनगर में, श्रीनगर लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में आज वोटिंग होनी है और जो कश्मीरी पंडित जो दिल्ली में हैं उनकी वोटिंग के लिए स्पेशल इंतजाम किए गए हैं। इलेक्शन कमीशन की तरफ से चार बूथ बनाए गए हैं और जो नजफगढ़ में जो बूथ है वहाँ पर अभी हम हैं और जो लोग वोट डालकर आए हैं उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, जानते हैं कि किन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने वोट किया है। क्या नाम है सर आपका?
आ, मेरा नाम अमित करंडू कौल है और मैं यहाँ कश्मीरी कॉलोनी नजफगढ़ में रहता हूँ and I am Kashmiri migrant. हम लोग वहाँ नाइनटीन नाइन्टी से निकले थे और आज हमारे लिए एक फिएस्ता है, एक फेस्टिवल है डेमोक्रेसी का जो हम जी रहे हैं। बिकॉज uh, हम लोग uh, कश्मीर से हमारा पलायन जो माइग्रेशन हुआ था नाइनटीन नाइन्टी में हुआ था और हम लोग अपने रूट्स के साथ बहुत कनेक्टेड हैं। हमारी community it's a very well knit community and हमारी कम्युनिटी एक अच्छी चीज़ है, हमारी हंड्रेड परसेंट लिटरेसी रेट है। तो इस लिटरेसी रेट को मद्देनज़र रखते हुए और हमारे रूट्स को देखते हुए हम इस डेमोक्रेसी के पर्व को बहुत अच्छे से मनाते हैं। और आज हम बहुत शुक्रिया करना चाहते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को, जम्मू कश्मीर रेजिडेंट कमिश्नर को और आप जैसे मीडिया साथियों को जो हमारी आवाज़ पूरे देश भर में ले जाती है।
किन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए वोट किया गया है, क्योंकि तीन सौ सत्तर के एब्रोगेशन के बाद पहली बार जनरल इलेक्शन हुए हैं, तो क्या समझा जाए, किन मुद्दों को ध्यान में रखा गया और इसको किस तरह देखें?
Development of nation, development of Jammu and Kashmir, return of Kashmiri pandits, these are the main जी हमारे मेन मुद्दे हैं। हमारा मेन मुद्दा है return to our homeland, because हम कितने भी uh, हमारी कम्युनिटी पूरे वर्ल्ड में फैली हुई है, लेकिन हमारा कनेक्शन जो रूट्स के साथ है, जो हमारे और हम चाहते हैं कि हम अपने घर वापस जाएं। उसके लिए हम गवर्नमेंट से इल्तिजा करते हैं, हम रिक्वेस्ट करते हैं कि ऐसे एनवायरनमेंट बनाया जाए, ऐसे पैकेजेस दी जाएं कि जो हमारे जो कम्युनिटी हैं वो वापस जाए और हम अपने घरों में अपने जो the houses which have been lying there from last thirty four years standing for its own inhabitants to return, जो अपने uh, जो घर छोड़ के गए हैं, जिनके खंडर हुए हैं उन मकानों के, तो उनके ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स हम कश्मीरी पंडित जिनकी five thousand thousand years plus history है, हम वापस जाना चाहते हैं और डेवलपमेंट ऑफ हमारा state and development of our nation.
बहुत शुक्रिया आपका हमसे बात करने के लिए। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम सुशील बजाज है।
सुशील जी, आपने किन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए वोट किया?
देखिए, मुद्दे तो जो भाई साहब ने बताए हैं वही हैं हमारे भी मुद्दे कि हमें एक तो भारत देश की उन्नति चाहिए और उसके साथ साथ हमें जो जम्मू कश्मीर की उन्नति भी उतनी ही अहम है जितनी भारत भारत की भारत देश की उन्नति है। और सबसे पहला जो कदम हमारे इस सरकार ने, मौजूदा सरकार ने जो लिया है तीन धारा तीन सौ सत्तर हटा के, वो एक अहम मुद्दा है। वो एक अहम उन्होंने एक फैसला लेके ये मौजूदा सरकार ने जो उठाया था वो एक अच्छा अच्छा गेस्चर था हम कश्मीर कश्मीरी पंडितों के लिए, जिसके और और बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि उन्होंने बताया घर वापसी, तो हमें हमारी जो पुरानी जो पुराने जो घर वहाँ पड़े हुए हैं वहाँ जाने का हमारा जो हमारी जो दिली इच्छा है वो तो है ही, ताकि हम वहाँ जाएं, हमारा वहाँ कनेक्शन रहे। बिल्कुल जो सर ने कहा वैसा ही है।
मैं कल कुछ लोगों से बात कर रही थी, कश्मीरी पंडित कम्युनिटी से ही बात कर रही थी, तो उन्होंने आ, कुछ लोगों का ये कहना था कि ये जो विजन है कि आप लोगों को वापस जाना है, ये कहीं पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में नज़र नहीं आता। तो क्या आपको उम्मीद है किसी पर्टिकुलर दल से कि हाँ वो इस बात को सोचेंगे या इसके लिए कोई कदम उठाया जाएगा?
देखिए, अगर हम ये वोट डाल रहे हैं, ये टू बी वेरी ऑनेस्ट ज़्यादा पॉलिटिकल इंक्लिनेशन की वजह से नहीं है, हमको अपना घर वापस जाना है। Agony can be felt only by the person who has who has gone through this. दर्द वही सह सकता है, समझ सकता है जो इस दौर से गुजरा है। हम गुजरे हैं, चौंतीस साल पहले हमें अपने घर छोड़ के भागना पड़ा, just because for the nation, for the flag. हम लोगों ने सब कुछ छोड़ दिया। अपने पाँच पाँच फ्लोर के घर होते हैं कश्मीर में, और कश्मीरी पंडित कम्युनिटी बहुत सेटल कम्युनिटी है कश्मीर में थी। हम लोगों ने सिर्फ अगर अपना घर छोड़ा, वो इसलिए छोड़ा, हम अपने फ्लैग के लिए छोड़ा है, अपनी इज्जत के लिए छोड़ा है, वरना हम नहीं छोड़ते। हम अपने सेटल थे वहाँ पे, हम क्यों छोड़ते? हमारा एक ही मुद्दा है कि हमारी सिक्योरिटी, स्टेबिलिटी और हमारा रिटर्न टू होमलैंड। एंड जिस मेंबर पार्लियामेंट को हम वोट देंगे, जिस पार्टी को हम वोट देंगे, he should give his best for the development of J and K state and for the country.
आपको दिखता है ये विजन किसी पॉलिटिकल पार्टी में कि हाँ वो इस बात को लेकर सोच रहे हैं कि उनकी कश्मीरी पंडित्स का रिहेबिलिटेशन किया जाए वहाँ?
नहीं, वो देखिए पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो अपने हिसाब से जो भी उनकी पॉलिसीज़ हैं वो करें, बट जो भी उनका कश्मीरी पंडित्स के के लिए जो उनका जो कदम होना चाहिए वो ऐसा ही होना चाहिए जैसा हमने कहा कि they should they should focus on rehabilitation of these Kashmiri Pandits of all of us in in a safe secure manner to the valley. ये ये होना चाहिए। और जो भी पॉलिटिकल पार्टी आए और उसकी पाँच साल बाद ये जवाबदेही होनी चाहिए तो उन्होंने कितना काम किया और क्या इस पे उनकी प्रोग्रेस रही।
मैं इसमें थोड़ा सा बोलना चाहूँगा कि ट्रेडिशनली हम भारतीय जनता पार्टी सपोर्टर्स हैं, बट सरप्राइजिंगली भारतीय जनता पार्टी ने इस बार वहाँ श्रीनगर कंस्टिट्यूंसी से कोई कैंडिडेट ही खड़ा नहीं किया और ओपन हैंड में ये भी नहीं बोला कि वो किसको सपोर्ट कर रहे हैं। So we were very confuse whom to vote.
लेकिन वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि जेकेएपी जो है उसको कहा जा रहा है कि ये सब्सिडरी है बीजेपी।
कहा जा रहा है ठीक है, it's hypothetical, but did BJP openly supported them so that we can vote? नहीं, हमें नहीं पता हमें किसको वोट, ये तो हम अपने इंटेलेक्ट से वोट कर रहे हैं। बट अगर बीजेपी किसी को सपोर्ट करे, they should come out कि yes we are supporting this person. ये वहाँ पे ओपनली किसी ने नहीं बोला। सो, मैंने जैसे बोला, Kashmiri Pandit community is hundred percent literate community, so we will vote अपने इंटेलेक्ट से।
इंटेलेक्ट से वोट करेंगे तो इनका कहना है कि सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए, रिहेबिलिटेशन को और डेवलपमेंट को ध्यान में रखते हुए, इन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए कश्मीरी पंडित जो हैं वो दिल्ली में वोट डाल रहे हैं।